गत दिनों नोएडा में आयोजित ग्यारह से पंद्रह सितंबर विश्व डेयरी सम्मेलन में Ajmer के पशुपालकों का पच्चीस सदस्यीय दल ने Ajmer डेयरी अध्यक्ष रामचंद्र चौधरी के नेतृत्व में भाग लिया। प्रथम दिवस अंतर्राष्ट्रीय दुग्ध उत्पादक गोलमेज सम्मेलन में अध्यक्ष रामचंद्र चौधरी को अवसर दिया गया। इस अवसर पर चौधरी ने विश्व के दुग्ध उत्पादकों के समक्ष आने वाली समस्याओं पर विस्तार से प्रकाश डाला। उन्होंने बताया कि भविष्य में पशुपालकों के सामने नस्ल सुधार कार्यक्रम, पशु आहार की कमी एवं बढ़ते हुए भाव विकराल रूप धारण करेंगे, क्योंकि पशु आहार में उपयोग आने वाली मक्का, जौ, ज्वार आदि के भाव ऊंचाई में कायम है। इसी प्रकार चारों की समस्या से विकट भी रूप ले सकता है। इसके भाव पंद्रह सौ रुपए प्रति क्विंटल से दो हजार रुपए प्रति क्विंटल हो गए, जिसके कारण पशुपालकों को विगत छह माह तक चारे की महंगाई के संकट का सामना भी करना पड़ सकता है। चौधरी ने इस पर अवसर में कहा कि गायों में फैल रही लंपी बीमारी के विकराल रूप धारण कर लिया है। वर्तमान में प्रचलित गोट पॉक्स टीके अधिक प्रभावशाली नहीं है। इससे देश में अब तक दो लाख से ज्यादा गायों ने दम तोड़ दिया तथा पैंतालीस लाख गायें संक्रमित हुई हैं। अतः भारत सरकार इस बीमारी को राष्ट्रीय आपदा घोषित करे और मृत गायों का पशुपालक को मुआवजा भी दिलाया जाए। वहीं पशुपालकों को नए पशु खरीदने हेतु बैंकों के माध्यम से पशुपालक क्रेडिट कार्ड ऋण उपलब्ध करवाया जाए एवं भविष्य में भारत सरकार अपनी घोषणा अनुसार समस्त पशुओं का बीमा करवाए, जिससे भविष्य में होने वाली मौतों का मुआवजा भी मिल सके। उन्होंने कहा कि इस महामारी से ग्रस्त पशुपालकों और डेयरी उद्योग जगत को राहत प्रदान करने के लिए भारत सरकार जी एस टी की दर बारह प्रतिशत से हटाकर पांच प्रतिशत करने की मांग भी उठाई। प्रधानमंत्री ने पशुपालकों की आय दुगनी करने का वादा पूरा किया था, उसे भी पूरा करे। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि आज भारत दुनिया में दूध उत्पादन में प्रथम स्थान पर है। इसमें किसानों की सहकारिता एवं महिलाओं का विशेष योगदान है। वहीं दूसरे दिन कार्यक्रम के मुख्य अतिथि अमित शाह ने अपने संबोधन में बताया था कि भारतवर्ष में लगभग आठ करोड़ पशुपालक विश्व के दूध उत्पादन में तेईस प्रतिशत योगदान दे रहे हैं।
या सूखाग्रस्त एरिया से, या जो है आपने देखा होगा ओलावृष्टि से जो है गेहूं की फसलें चौपट हुई थी, जो चारा भी फंसा, या पशु किसान जो है अपनी फसलों को कॉमर्शियल क्रॉप्स पे ले गए, वाणिज्यिक फसलें पैदा कर रहे हैं, जिसमें तिलहन की फसलें, जिसमें दूसरे वाली जो दलहन वाली फसलें पैदा करना शुरू कर दिया, उससे चारे वाली फसलें ख़त्म हो गई देश से, और वो बच गई थोड़ी बहुत है तो लोग मजदूरी लगता, खर्चा ज़्यादा था कृषि में, तो गेहूं को रायड़े को ऊपर से टॉप पे कुतर लेते हैं मशीनों से, और बची हुई जो पराली रहती है, डंडे, उनको पराली बोलते हैं, पराली को किसान जला रहे हैं। तो भारत सरकार को निकट भविष्य में बहुत सीरियसली सोचना पड़ेगा कि इस पराली के जलाना बंद करावे, उनको अनुदान देवे किसानों को, अनुदान पे उस पराली को कुतर को खरीद करके स्लाइवेज बनावे, देश में फोडर बैंक बनावे, फोडर बैंक बने स्लाइवेज वाले गट्टे वाले, जहाँ कमी हो देश में उसको वहाँ भेजे, तो ये सबसे बड़ी मतलब सहायता होगी। दूसरा, हमने कहा भी भारत सरकार के पास एफ सी आई में सरप्लस जो है फूड ग्रेन्स जो मनुष्य के खाने लायक नहीं रहते हैं, उनको कैटल फीड फैक्ट्री को कोऑपरेटिव सेक्टर में देश में दो, उसका दुरुपयोग नहीं होगा और ज़्यादा से ज़्यादा ये होगा। तो आने वाले समय में फिर भी अजमेर डेयरी वर्तमान में हमारा पचास हज़ार लीटर दूध की जो है खपत बढ़ी है, मार्केटिंग बढ़ी है। आपकी मार्केटिंग पूरी करने के लिए हम रोज़ सत्तर हज़ार लीटर दूध चित्तौड़ से खरीद रहे हैं, आपको प्योर दूध सप्लाई कर रहे हैं। अजमेर के उपभोक्ताओं का हित के लिए अजमेर डेयरी हमेशा खड़ी है, आगे भी खड़ी रहेगी। और पशुपालकों के हित के लिए जो भाव हम दे रहे हैं छप्पन रुपये, इन हालात को देखते मैं दिवाली की कह रहा था कि दिवाली तक रखूँगा, पर कोई बड़ी बात नहीं कि सर्दियों में यही भाव रखना पड़ेगा, क्योंकि देश के अंदर घी की ज़बरदस्त कमी हो चुकी है। घी का स्टॉक जो है गत वर्ष की तुलना में दस परसेंट पंद्रह परसेंट ही रह गया। एस एम पी पाउडर की जो है स्टॉक गई साल की तुलना में दस से पंद्रह परसेंट ही रह गया, और जो प्रोडक्ट है उनकी भी स्टॉक बहुत कम हो गया। तो इस हालत में हमको पशुपालकों को पूरा भाव देना पड़ेगा साल भर, जिससे कि पशुपालक हमसे जुड़े रहे और पूरे सहकारिता तंत्र से रहे।